अभी अभी अंडों से निकले ओलिव रिडली कछुओं को जल्दी से पानी की ओर दौड़ लगानी होगी। ये बड़े केकड़ों और परिंदों का आसान शिकार बन जाते हैं। आज ये थोड़े से शर्मीले लग रहे हैं। Velas तट पर सैलानियों का एक दल उन्हें देखने आया है। इन नन्हे कछुओं ने महाराष्ट्र के इस छोटे से तटीय गांव Velas को एक बड़े आकर्षण में बदल दिया है। देखने वालों में मुंबई से आई एक छात्रा भी है।
मैं आर्ट प्रोजेक्ट के लिए आई थी। मुझे कुछ तस्वीरें चाहिए थी। मुझे पता नहीं था कि मैं क्या करूँगी। मैं कंजर्वेशन जैसा कोई काम सोच रही थी, लेकिन फिर मैंने सोचा कछुओं के समंदर की ओर दौड़ को देखूंगी, क्योंकि ये उनके लिए अस्तित्व की दौड़ है।
मादा कछुए सर्दियों में हर घोंसले पर 160 अंडे देती हैं। कुछ साल पहले तक स्थानीय लोग घोंसलों को लूटकर अंडे खा लेते थे या उन्हें बेच देते थे। 20 साल पहले ये सब बंद हो गया। पर्यावरण बचाव से जुड़े एनजीओ सह्याद्री निसर्ग मित्र ने इन समुद्री कछुओं की हिफाजत शुरू की। Washington Convention on Wildlife Trade CITES ने इन्हें दुर्लभ प्रजाति की सूची में रखा है।
सबसे पहले तो इसमें पहला रोल आता है उन लोगों का जो हमेशा इन शोर पर घूमते हैं, यानी वो लोग जो अंडे चुराने का काम करते थे उन्हीं लोगों को पहले इस टर्टल के बारे में जानकारी दी, उन्हें अवेयर करवाया कि आप इसके आगे क्या काम करने वाले हो और उन्हें उस तरीके के लिए कौन सा तरीका अपनाना होगा, वैसे उनको ट्रेनिंग दिए गए। और जो पोचर्स थे इन्हीं लोगों को इस कंजर्वेशन एक्टिविटी का हिस्सा बना लिया।
कुछ गांव वाले आज कछुओं की बदौलत रोजी रोटी कमा पा रहे हैं। ये इको टूरिज्म व्यापार के रूप में विकसित हो चुका है, जिससे कछुओं और लोगों का सबका फायदा है।
When you can see and experience something, then you know you will appreciate them and you will have that urge to conserve them or know more about those species.
जब आप कुछ देखकर अनुभव लेते हैं तब आप उन्हें समझ पाएंगे और उन्हें संरक्षित करने के लिए प्रेरित होंगे या इन प्रजातियों के बारे में और जानना चाहेंगे।
So this is where the ecotourism comes in picture.
यहाँ पर काम आता है eco tourism. वो प्रजातियों, बसाहटों और आगंतुकों को जोड़ता है।
It connects the species, habitat, and the visitors.
सिद्धि कुलपकर और उनका परिवार सात साल से उन सैलानियों की मेजबानी करता आ रहा है जो यहाँ कछुए देखने आते हैं। हर साल वो अपने मकान को होम स्टे में बदल देते हैं। मौका होता है Velas कछुआ महोत्सव का।
म्हणजे होमस्टे चालू झाल्यापासून आमचं खूप म्हणजे व्यवसाय चालू झाले.
जब से हमने होम स्टे चालू किया है, हम अपने लिए कुछ अच्छा कर पाए हैं।
म्हणजे काहीच नव्हतं गावात.
इससे पहले यहाँ कुछ नहीं था, सिर्फ दिहाड़ी मजदूरी थी।
म्हणजे काय मजुरी करायचा. आता होमस्टेमुळे सगळ्या सगळ्यांना मग पैसे भेटतात, खूप टुरिस्ट येतात म्हणजे.
लेकिन अब हम अच्छा पैसा कमा लेते हैं और हर साल बहुत से पर्यटक हमारे गांव में आ रहे हैं।
काम के नए अवसरों ने गांव के युवाओं को भी फायदा पहुंचाया है। अबरार होडेकर खाड़ी में अपनी नौकरी छोड़कर वापस Velas आ गए और उन्होंने ही गांव का पहला होम स्टे खड़ा किया।
पहले इस गांव को कोई नहीं जानता था। ऑलमोस्ट देखा जाए तो India का एक लास्ट कोना ही है समझ लो, Velas एक लास्ट कोना है अपना। तो जब टर्टल फेस्टिवल की वजह से आज ऑल, ऑल ओवर वर्ल्ड में जाना जाता है, Velas टर्टल फेस्टिवल के हिसाब से जाना जाता है, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है हम लोग के लिए कि जिसकी वजह से गांव के बहुत सारे लोग, जैसे मैं और मेरे साथ में और भी बहुत सारे लोग हैं जिनका कुछ ना कुछ एक इनकम सोर्स स्टार्ट हुआ है। लोग आते हैं, गांव को देखते हैं, एंजॉय करते हैं, उन लोग को भी कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिलती है, पीस मिलता है यहाँ पे आके।
Velas में करीब 80% घर कछुआ पर्यटन से सीधे तौर पर जुड़े कारोबार चला रहे हैं। कमर्शियल होटलों की गैर मौजूदगी से सैलानियों को भी ठेठ ग्रामीण अनुभव का रोमांच मिल जाता है। वे यहाँ कुदरत के अनोखे नज़ारे देखने आते हैं, उसमें खलल डाले बगैर। गांव वालों ने कुछ नियम कायदे बना रखे हैं।
इसीलिए गांव के लोगों ने ही ये डिसाइड कर लिया कि इस बीच के ऊपर कभी भी हम कोई भी सैंड एक्टिविटी नहीं करेंगे, वाटर स्पोर्ट्स नहीं होगा, बीच पर लाइट्स नहीं होंगे। आपको गाड़ी एक जगह पर पार्क करनी पड़ती है और वहाँ से पैदल करीब सात मिनट चलना पड़ता है, तो आप बीच पर जहाँ पर ये कंजर्वेशन एक्टिविटी चलती है वहाँ तक पहुँच जाते हैं।
स्थानीय लोगों के सामने एक और चुनौती है। कछुआ सीजन साल में बस चंद हफ्तों के लिए आता है। सैलानी साल भर आते रहें, इसके लिए नए जतन करने पड़ेंगे। हालात तो बिल्कुल मुफीद हैं।
तो यहाँ हर तरह की बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, क्योंकि Velas तीन तरफ से पहाड़ से घिरा हुआ है और एक तरफ इसके समुंदर है। तो समुंदर और इंटरटाइडल जोन में जो लाइफ होता है वो यहाँ पर देखने मिलता है। प्लस यहाँ पर करीब एक किलोमीटर का रॉक पैच है, तो रॉक पैच पर भी वहाँ पर टाइडल पूल में आपको काफ़ी सारी डाइवर्सिटी मिलती है।
महासागर में डॉल्फिन सफारी हो या मैंग्रोव के जंगलों की कयाक से सैर, कई स्थानीय लोग टूर गाइड बन गए हैं। स्थानीय फूल पौधों को और वनस्पतियों को उनसे बेहतर कोई नहीं जानता।
Now, where we come into the picture is we uh, provide them, uh, like the we provide them with some of the trainings like uh, hospitality or how to speak to the tourism, how to uh, like uh, how to take forward their knowledge, how to in, uh, include the local knowledge, and how to uh, you know uh, influence the tourist to change their mindset.
यहाँ पर हमारी भूमिका है। हम लोग उन्हें हॉस्पिटैलिटी की ट्रेनिंग देते हैं या टूरिस्टों से कैसे बातचीत करनी है ये बताते हैं। स्थानीय लोग अपने ज्ञान को कैसे आगे बढ़ाएं, कैसे लोकल नॉलेज को अपनी सूचना में शामिल करें और टूरिस्टों का माइंडसेट बदल पाएं।
ये eco-tourism Velas में ओलिव रिडली कछुओं को बचाने के उपाय के तौर पर शुरू हुआ था। आज ये और 10 तटीय गांवों का ब्लूप्रिंट बन चुका है। ये नन्हे कछुए कभी न कभी Velas के तट पर रेत में अंडे देने लौटेंगे। यहाँ पर्यटन सही ढंग से हुआ तो कछुओं की आने वाली पीढ़ियां भी बेरोक टोक समंदर की ओर निकलती रहेंगी।